दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ भारत रतन डोक्टर एपीज अब्दुल कलाम जी की वो 11 बाते सेयर करूँगा जिने कलाम साब ने खुद अपनी लाइफ में अपलाई किया और फिर उन्होंने ना सिर्फ इंडिया की इमेज बदली बलकि लोगों को सपने द प्रह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलना सीखो दोस्तो हम किसी भी सक्सेस्पुल परसन को देखते हैं तो हम भी उसी के जैसा बनना चाहते हैं लेकिन हम यह देखना भूल जाते हैं कि वहां तक पहुँचने में उस बंदे ने अपने आपको कितना तपाया है इसलिए अगर आप वाकई सक्सपूल बनना चाहते हो तो अपने आपको महनत की आग में तपाना सुरू कर दो। कलांच साब ने कहा था इससे पहले की सपने सच हो आपको सपने देखने होंगे क्योंकि बिना सपने देखे आपके सपने कभी पूरे नहीं हो सकते। क्योंकि जब तक सपने देखोगे नहीं तो उने पूरा कैसे करोगे सपने वो नहीं होते जो नींदों में देखे जाते हैं उन्होंने कहा था यूवाओ के लिए मेरा संदेश है कि ये अलग सोचने का सास रखें अविसकार करने का सास रखें अंदेखे रास्तों पर चलने का सास रखे असंभव को खोजने और समस्याओं पर जीत आंसिल करके सफल होने का सास रखे यदि इन चार बातों का पालन किया जाए पहला एक माहन लक्ष बनाया जाए दूसरा ग्यान अरजित किया जाए तीसरा कड़ी महनत की जाए और चोथा द्रड रहा जाए तो कुछ भी आसिल किया जा सकता है मुझे पक्का यकीन है कि जब तक किसी ने नाकाम्याबी की कड़वी गोली ना चखियो वो काम्याबी के लिए परियाप्त महतु कांक्षा नहीं रख सकता इनसान को कठिनाईयों की आवशकता होती है क्योंकि सफलता का आनंद उठाने के लिए ये बहुत जरूरी है दोस्तो कलाम साब ने एक भहुती गजब की बात कही थी अगर किसी देश को ब्रश्टाचार मुक्त और सुन्दर बनवाले लोगों का देश बनाना है तो मेरा द्रडता पूर्वक मानना है कि तीन लोग ऐसा कर सकते हैं माता पिता और गुरू आप तब तक लड़ना मत छोड़ो जब तक अपनी तैकी हुई जगह पे ना पहुंच जाओ यही अधितियत तुम हो जिन्दगी में एक लक्षे रखो लगातार ज्यान प्राप्त करने के लिए द्रड रहो सफलता आपके कदम चुमेगी जैहिंद वंदे मातरम